वहीं बहराइच में हिंसा के बाद हालात सामान्य हो गए हैं। हिंसा के बाद पीडब्ल्यूडी विभाग ने मुख्य आरोपी समेत 23 लोगों को अवैध निर्माण तोड़ने का नोटिस जारी किया था। लोगों ने खुद दुकानों को खाली कर दिया है। साथ ही कई लोगों ने घरों को भी तोड़ना शुरू कर दिया। News State संवाददाता अविनाश सिंह की ये रिपोर्ट देखिए।
बहराइच के महाराजगंज में हुई हिंसा के बाद अब स्थिति धीरे धीरे सामान्य हो रही है, लेकिन जिस तरीके से पीडब्ल्यूडी विभाग ने महाराजगंज में 23 लोगों को नोटिस दिया था, उसके बाद लोग अपनी दुकानों को खाली करने में जुटे हुए हैं। इस वक्त मैं महाराजगंज कस्बे में हूं और सबसे पहले यहां की तस्वीर आपको दिखा दूं कि यहां पर क्या माहौल है और क्या स्थिति अभी बनी हुई है। हालांकि देखा जाए तो हिंसा की जगह पर अभी भी पुलिस बलों की भारी तैनाती है। जो सुरक्षाकर्मी हैं वो यहां पर चप्पे चप्पे पर तैनात हैं। लेकिन नोटिस के बाद जो लोग हैं, यानी कि जिन घरों को, जिन मकानों को और जिन दुकानों को नोटिस जारी किया गया था, वे लोग अपनी दुकानों को खाली करने में जुटे हुए हैं। आपको तस्वीर दिखा दें कि जो दुकानें हैं वो तो खाली कर ली गई हैं, लेकिन अब लोग जो अतिक्रमण था उस अतिक्रमण को तोड़ भी रहे हैं। ये तस्वीर देखिए, जो शटर यहाँ पर लगे हुए थे उन सभी शटर को यहाँ से उखाड़ दिया गया है। और ना सिर्फ शटर उखाड़े गए हैं बल्कि लोग खुद ही जो अतिक्रमण था उसको तोड़ रहे हैं। ये तस्वीर देखिए, यहाँ पर कुछ दुकानें थीं और जो सामने का हिस्सा था, यानी कि जो खंभे थे, खंभे तोड़े गए हैं। और ये जो कार्रवाई है ये कार्रवाई चलती रहेगी, क्योंकि सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि पीडब्ल्यूडी विभाग की तरफ से जो तीन दिनों की मोहलत दी गई थी वो मोहलत अब खत, खत्म हो चुकी है। और ये देखिए, ये लाल निशान चूंकि यहाँ तक घरों को तोड़ा जाना है, दुकानों को तोड़ा जाना है। और ये देखिए, एक दुकान के अंदर इस वक्त मैं मौजूद हूँ, चूंकि इस दुकान के जो दुकानदार हैं वो भी अपनी दुकान को खाली करने में जुटे हुए हैं, क्योंकि ये जो हिस्सा है वो अतिक्रमण के हिस्से में आता है। आप लोग कल ही से खाली कर रहे हैं कि आज खाली?
कल से खाली कर रहे हैं।
अच्छा, कल से खाली कर रहे हैं। तो दुकान तो लगभग हम लोग देख रहे हैं खाली हो गई है।
हाँ, खाली कर चुके हैं।
अच्छा, तो क्या जो प्रशासन ने कहा था कि आप लोग खुद ही तोड़ डालिए, तो इसको?
हाँ। नहीं, यहाँ हमारे पर नोटिस लगी थी, नोटिस देख के खाली कर रहे हैं।
अच्छा, नोटिस। अच्छा, तो इसको तोड़ेंगे भी आप लोग खुद से या फिर?
नहीं तोड़ेंगे तो अब नहीं, इतना कहाँ मेहनत कर पाएंगे, खुद आए तोड़े हो क्या हो।
हम्म।
हमारे
उसमें नोटिस में ये कहा गया है कि अगर प्रशासन की तरफ से तोड़ा जाता है तो जो उसका पूरा खर्च आएगा वो भी लोगों को उठाना पड़ेगा।
बिल्कुल दिया जाएगा, जब खर्चा आएगा दिया जाएगा। जब सब बेघर हो गए हैं तो खर्चा भी नहीं दे, दे पाएंगे, दिया जाएगा।
क्या नाम है आपका?
हमारा मुन्ना नाम है जी।
मुन्ना। आपका क्या नाम है भैया?
चुन्ना नाम है। चुन्ना चुन्ना।
चुन्ना। तो जो कार्रवाई हो रही है इसकी जद में कितनी दुकानें हैं? तकरीबन तेईस लोगों को नोटिस तो तेईस, लेकिन दुकानें तो ज्यादा होंगी ना।
दुकान तो बहुत है।
डेढ़ दो सौ दुकान होंगे यहाँ से वहाँ तक महाराजगंज में रोड पे डेढ़ डेढ़ दो सौ दुकान होंगे। इसे कोई बुलडोजर चलाने का कोई अभी सुप्रीम कोर्ट ने तो आदेश दिया नहीं है। सुप्रीम कोर्ट तो रोक लगाई है कि बगैर हमारे अनुमति के कहीं बुलडोजर नहीं चलेगा। अवैध है फिर भी जो सुप्रीम कोर्ट का आदेश तो ले, लेकिन हम सब क्या कर सकते हैं? सरकार उनकी, सब कुछ उनका, जब चाहे तब चीका चाहे उनका गिराई दे, क्या करे।
तो आप लोगों को लगता है कि हिंसा की वजह से जो यहाँ पर हिंसा
नहीं, पूरा हिंसा की वजह से है।
इस वक्त एक दुकान में हूँ और चूंकि इस दुकान को ये लोग खाली कर रहे हैं और यही तस्वीर इस वक्त महाराजगंज में चारों तरफ की ये तस्वीर है। तमाम ऐसी दुकानें हैं जिन दुकानों को खाली किया जा चुका है और जिन दुकानों को खाली नहीं किया गया है, संभवतः वे लोग अभी यहाँ पर मौजूद नहीं हैं। लेकिन माना जा रहा है कि आज शाम तक सारी दुकानें यहाँ से खाली कर ली जाएंगी, क्योंकि लोगों को पता है कि अगर बुलडोजर की कार्रवाई होती है तो उसमें नुकसान हो सकता है, क्योंकि दुकान में जो सामान होंगे वो भी दब जाएंगे। हालांकि प्रशासन ने जब नोटिस यहाँ पर चिपकाया था तब प्रशासन की तरफ से साफ किया गया था कि तीन दिनों के भीतर जो अतिक्रमण है इस अतिक्रमण को यहां से हटा लिया जाए, वरना यहां पर बुलडोजर की कार्रवाई की जाएगी। वीडियो जर्नलिस्ट बकराना के साथ अविनाश सिंह, न्यूज।